हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, आज हमने बनाए हैं मूली के परांठे और आजकल मूली का सीजन शुरू हो चुका है। बहुत ही सॉफ्ट और फ्रेश मूली आपको मार्केट में मिल जाएगी। तो मैंने सोचा क्यों ना इसी की एक रेसिपी बनाई जाए। और यहाँ पे ये देखिए हमने मसाला कैसे तैयार करा, ये स्टफिंग पूरी मूली की बहुत ही यूनिक तरीके से बनाए हैं। तो बहुत ही अच्छे क्रिस्पी परांठे बने हैं। और ये देखिए यहाँ पे मैं दिखाती हूँ आपको कि स्टफिंग कितनी अच्छी हुई है। तो आज की जो रेसिपी है ये मूली के परांठे, इसकी स्टफिंग कैसे करनी है और कैसे हमने इसको बनाया, तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। यहाँ पर हमने ले ली है दो मूली, इनको मैंने अच्छे से पहले वॉश कर लिया है। पत्ते भी इसके वॉश कर लिए, इकट्ठा ही इसको वॉश कर लिया था मैंने, अभी कटिंग नहीं करी है पत्तों की। तो चलिए अब हम इसमें पत्ते जो है अलग कर लेते हैं। इसका नीचे का किनारा भी हम थोड़ा कट कर लेंगे क्योंकि वो सूखा हुआ है, तो उसको भी थोड़ा सा कट कर देंगे पार्ट को। और इसी तरह से हमने दूसरी मूली के भी पत्ते अलग कर दिए। और यहाँ पर मैं कर रही हूँ कि जो पत्ते हैं, जो बहुत ही छोटे छोटे फ्रेश पत्ते हैं, सिर्फ वही ले रही हूँ मैं। इसका भी यूज हम मूली के पराठे बनाने में करेंगे। तो यहाँ पर हमने मूली को बहुत बड़ी थी इसलिए मैंने इसको बीच में से कट कर लिया और इस तरह से पील कर लेंगे। और ये सारी मूली जो हमने पील कर ली है और ये देखिए छिलके इसके अलग हो गए हैं। तो इस तरह से इसको वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद फिर से एक बार अब कद्दूकस करेंगे। बड़े कद्दूकस में करना है, ये छोटे वाले में नहीं करना। आ, इसकी मैं एक आपको और दे देती हूँ ऑप्शन कि आप चाहें तो इसको चॉपर में भी कर सकते हैं, बट इसमें जब हम ग्रेट करते हैं तो बहुत अच्छा एक क्रंच आता है पराठे में। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने कर लिया इसको ग्रेट। यहाँ पे सारी मूली जो थी हमने ग्रेट कर ली है। इसमें डालूंगी थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ी देर के लिए इसको रख देंगे ताकि इसमें से पानी निकल जाए। और ये हमने फ्रेश पत्ते लिए थे, बड़े पत्ते निकाल दिए थे, तो छोटे-छोटे पत्ते हैं, इसको हम कट कर लेंगे। इससे काफी टेस्ट बढ़ जाता है पराठे में और एक बहुत अच्छा सा क्रंच आता है और डाइजेस्ट भी जल्दी हो जाते हैं मूली के पत्ते, इसलिए हम इसको जरूर यूज करते हैं। तो यहाँ एक ले लिया प्याज, अदरक और हरी मिर्च। हरी मिर्च ऑप्शनल है, कम ज्यादा भी कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक और बाउल और इस पे रखेंगे हम एक कपड़ा। हमने इस मूली को इसमें से जो पानी है निकालना है। आप चाहे तो हथेली में दबाकर भी कर सकते हैं, मूली का पानी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं ये कपड़े का यूज इसलिए करती हूँ कि बहुत आसानी से निकल जाता है और हाथों पे जब पानी लगता है तो थोड़ा सा मेरे को एलर्जी है, तो मैं इसलिए हमेशा प्रेफर करती हूँ कि सर एक पोटली सी बनाकर और एक ही बार में सारा पानी निकल जाता है। हथेली में से हमें थोड़ा थोड़ा लेना पड़ता है। तो मैंने इस तरह से इसकी एक पोटली बना ली और ये बहुत ईजी रहता है कि आप इस तरह से इसका पानी निकाल दें। तो आप ये कहेंगे कि इसमें से पानी निकाल दे तो मूली में क्या बचेगा। इस पानी का हम यूज आटा गूंदने में कर सकते हैं या कुछ लोग तो इसको पी भी लेते हैं, तो इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसका यूज हम कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए सारी मूली जो हमने निचोड़ ली थी खिल, खिली बन गई है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक पैन, गैस पे रख दिया और थोड़ा सा हल्का सा ही ऑयल डाला है। यहाँ पे डाल रही हूँ मैं आधा छोटा चम्मच अजवाइन। और अजवाइन के साथ ही हमने जो ये चॉप कर लिया था मैंने अदरक और प्याज को थोड़ा डालूँगी अदरक क्योंकि क्वांटिटी कम हो गई है काफ़ी, और प्याज और हरी मिर्च। ये अपनी रिक्वायरमेंट के साथ आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से हम भून लेंगे। सिर्फ़ हल्का सा ही हमने इसको सोते करना है, पूरा पकाना नहीं है, कुक नहीं करना, तो बस हल्का सा इसको गर्म ही करना है। तो साथ ही हम डाल देंगे ये कटे हुए मूली के पत्ते। हम कई बार क्या करते हैं, जैसे मूली को कसा और सारा कुछ उसी में डाल देते हैं। आ, वो भी बनाया मैंने, लेकिन उससे ज़्यादा ये वाली रेसिपी बहुत अच्छी है। इससे बहुत ही अच्छा पराठों में टेस्ट आता है। आप एक बार ट्राई करेंगे तो आपको अच्छा लगेगा कि वाकई ये वाले जो रेसिपी है बहुत अच्छी है। तो इसको भी हमने मूली जो ग्रेट करी थी इसमें डाल दिया, अच्छे से हिला लेंगे। अब मसाले ऐड करेंगे, नमक स्वाद अनुसार, रेड चिली पाउडर थोड़ा सा हल्का सा सिर्फ़ टेस्ट देने के लिए और कलर चेंज करने के लिए, क्योंकि हरी मिर्च हम ऑलरेडी डाल चुके हैं, गरम मसाला, और इनको अच्छे से हम मिला लेंगे। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर। जीरा पाउडर की जो खुशबू है वो बहुत अच्छी आती है और डाइजेशन के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इनको अच्छे से हमने कर लिया मिक्स। आटा मैंने ऑलरेडी गूंद के रखा हुआ है। तो यहाँ पर लेंगे लोई। यहाँ पे मैं आपको दो तरीके बताने वाली हूँ कि किस तरह से हम पराठा जो बना सकते हैं, स्टफिंग का ऐसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा आटा मैंने ज़्यादा लिया, जो नॉर्मल चपाती का होता है उससे थोड़ा ज़्यादा लेंगे पराठे के लिए। और इसको हम अच्छे से, ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, एक लोई छोटी सी बना लेंगे। लोई बेल ली हमने, पूरी जितना साइज़ रखेंगे और इसमें अब डालेंगे स्टफिंग दो चम्मच भर के, ताकि जब हम इसको बेलें तो स्टफिंग जब पूरे में आनी चाहिए। इस तरह से हम इसको बंद कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से बंद करेंगे ताकि ये खुले नहीं। और ये देखिए बड़ी आसानी से बन जाता है। आटा जो है ना ज़्यादा टाइट हो ना ज़्यादा लूज हो, मतलब एक नॉर्मल होना चाहिए। तो इस तरह से हमने बेल लिया इसको। और ये देखिए कहीं से भी मसाला नहीं निकला, अगर ढीला रह जाए तो मसाला निकल जाता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से चपाती और कितनी जल्दी ये चपाती हमने बेल ली है। तो यहाँ पर मैंने तवे पे इसको डाल दिया। आप घी डाल सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं या ऑयल अपनी मनपसंद। तो मैंने यहाँ पे ये ऑयल इस पे लगा रही हूँ। आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हम अलट पलट करते हैं, कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं ऑयल का। तो यहाँ पे ये देखिए कितना अच्छा ये पराठा हमारा बन करके रेडी हुआ है। तो इसी तरह से अब हम दूसरी पराठे बना लेंगे। ये जो मैंने लोई ली है, ये सिर्फ़ जो हम चपाती बनाते हैं सिंपल वो ली है। तो पहले एक चपाती बेल लेंगे, पतली बेलनी है, बहुत मोटी नहीं करनी और साइज़ भी थोड़ा मीडियम। इसी तरह दूसरी बनाएँगे। पहले अभी हमने इसमें भर ली स्टफिंग। इसको स्टफिंग को चारों ओर ऐसे फैला देंगे और साइड में थोड़ा सा कम रखेंगे ताकि दूसरी रोटी हमने जो बेली थी उसके ऊपर रख दिया और इसको चिपका दिया। तो अब हम इसको सेम प्रोसेस से पका लेंगे।
पराठा एक साइड से सिक चुका है, अब इसमें हम डाल रहे हैं ऑयल और ये हल्का सा थोड़ा सा ज़्यादा सिक गई है, नो प्रॉब्लम। और ये देखिए हमारी पराठी जो रेडी हो गई है और आप मक्खन के साथ, दही के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी भी लगी होगी। और ये देखिए इसकी स्टफिंग मैं दिखाती हूँ खोल के, पूरी चारों ओर फैली हुई है, ऊपर नीचे पूरा अच्छे से ये रेडी हुआ है। और खाने में इसमें जो क्रंच आएगा ना जब आप खाएँगे, हर बाइट में मूली आएगी। तो आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर हमारे चैनल पर आप फर्स्ट टाइम है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो enjoy your paratha. Bye bye.